हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? नूर्स के किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए बहुत ही टेस्टी और यूनिक रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मेरे पास कुछ ब्रेड के एजेस बचे हुए थे, तो इसका मैं आज अलग तरीके से एक न्यू रेसिपी बनाऊंगी। आप पूरा वीडियो ज़रूर देखें, तभी आपको समझ में आएगा। तो चलिए बनाते हैं इसे। अब दो ब्रेड बचे हुए थे, इसे भी मैं टुकड़े टुकड़े कर लूँगी और इसे ग्रेट कर लूँगी। अच्छे से मिक्सर ग्राइंडर में इसे ग्रेट करें, ज़्यादा बारीक नहीं करना है, थोड़ा मोटा मोटा ही रखें। ये देखिए इस तरह से। अब हम इस रेसिपी को बनाने के लिए कुछ इंग्रेडिएंट्स ले लेंगे। यहाँ पर मैंने एक कप चीनी लिया है, चार चम्मच देसी घी है, कुछ ड्राई फ्रूट्स है, आप अपने पसंद से ड्राई फ्रूट्स ले लें, और खुशबू के लिए इलायची पाउडर और हाफ लीटर गरम किया हुआ दूध है, हमने इसे मलाई के साथ ही लिया है। अब एक कढ़ाई में हम घी को गरम कर लेंगे। आप अपने हिसाब से घी कम या ज़्यादा ले सकते हैं। गरम होने के बाद इसमें हम ब्रेड क्रम्ब को डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे हम फ्राई कर लेंगे। इसे फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पाँच से दस मिनट में ये फ्राई हो जाता है। इसे हाई फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे और कंटिन्यू हम चम्मच को चलाते रहेंगे, इसे छोड़ना नहीं है। आप जितना अच्छा भूनेंगे उतनी अच्छी ये रेसिपी बनेगी। और इसे तब तक भूनना है जब तक ये क्रंची ना हो जाए। इसे मैंने पाँच मिनट भून लिया है। अब क्या करेंगे, इसमें हम ड्राई फ्रूट डालकर भूनेंगे। ड्राई फ्रूट को मैंने अलग से नहीं भूना है क्योंकि ये इसमें ही अच्छी तरह से भुन जाते हैं। इसे भी हम दो तीन मिनट भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम चीनी डालेंगे। चीनी डालकर भी मैं तीन चार मिनट भूनूंगी इसे अच्छी तरह से। यहाँ पर आप गैस का फ्लेम मीडियम कर दें, हाई फ्लेम पे ना भूनें, नहीं तो ड्राई फ्रूट और चीनी सब जल जाएंगे, इसलिए मीडियम फ्लेम पे ही भूनें। सभी चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से भून लिया है। तकरीबन दस मिनट टाइम लगा है इसे भूनने में। अब इसमें हम क्या करेंगे, दूध डाल देंगे। दूध डालकर अच्छी तरह से इसे हम मिक्स कर लेंगे। इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, बस दो तीन मिनट ही पकाएंगे। अब खुशबू के लिए इलायची पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे जितना आप भूनेंगे उतनी अच्छी खुशबू आएंगी। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, यकीन माने आप। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। इस तरह से आप बनाएंगे हलवा तो बहुत टेस्टी बनेंगे। और आप किसी को अगर नहीं बताएंगे कि ये किस चीज़ से आपने बनाया है तो किसी को मालूम भी नहीं चलेगा कि आपने ब्रेड के कॉर्नर से बनाया है। अब इसे हम कलर देने के लिए थोड़ा सा फूड कलर डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो नहीं डाल सकते हैं, स्किप कर सकते हैं, कोई बात नहीं है। तो चलिए ये रेसिपी तैयार है। इस तरीके से आप हलवा बनाएंगे तो किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने ब्रेड के कॉर्नर से हलवा बनाया है, जब तक आप नहीं बताएंगे। तो चलिए आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप ट्राई करेंगे तभी तो पता चलेगा कि ये रेसिपी कितनी टेस्टी लगती है खाने में। और वीडियो पसंद आए हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।